नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है मरसिंग और आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल आई मरसिंग दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि आईफोन SE आपको लेना चाहिए कि आईफोन XR लेना चाहिए सबसे पहला सिंपल और जो आपके सवाल को अपने आपी जवाब देदेगा वो चीज़ है आपका बजट आपका बजट कितना है अगर भाई आपका बजट फिक्स है तो आप iPhone SE में चले जाएए कोई प्रॉबलम नहीं है और अगर आपको लगता है कि हाँ बजट मेरा मैं और पे कर सकता हूँ तो उसके लिए भाई सबसे अच्छी चीज़ आपको क्या मिलने में लिए थोड़ा बड़ा डिस्प्ले साइज मिल जाएगा बैटरी लाइफ इंप्रूव हो जाएगी और कैमरा वगएर तो बांकी सब सेम है जादा ज्यादा कैमरा में 19-20 का अंत जाता है और कई चीज़ें आ जाती है और कुछ लोग के दिमाख में आ रहा होगा कि भाई 812 और 13 चिप है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है अगर आप 812 चिप भी ले रहे हो ना तो कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है ठीक है जा अगर बहुत ज़्यादा इंटेंसि काम ले रहे हैं तो जादा कोई फर्क पढ़ता नहीं है और दूसरी चीज़ में आपको यह बताऊंगा अगर आपको बजट की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो एक चीज़ से खास तौर पर ध्यान रखें कि जब भी आप आइफोन लें आप ट्राइ करिए कि 64G वाला वे WhatsApp है तो यहां iOS में जो मेरा WhatsApp है न वह होगा लगबख मान के चलिए आपका 120 MB का ठीक है 130 MB का 1500 MB का इतना ज्यादा होता है तो बहुत ज्यादा डिफरेंस आ जाता है इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि आप अगर आपका बजट टाइट नहीं है तो आप जो है ट्राइ करिए कि आप 128 GB वाला वेरियंट लीजे तो यह चीज मैं चाहता था कि मैं वीडियो में बताऊं और इसके उपर मैं आपको वेरियंट के वेरियंट एक अलग वीडियो लेकर के आऊंगा तो आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा I hope आपका यह confusion clear हो गया हो clear cut अगर मेरा opinion लीजे हो सकता है Big billion days वाली सेल में ले लीजे उसमें हो सकता है आपको और बहतेरा offer मिल जाए और अच्छी offer मिल जाए तो आपको और कम रेट में मिल जाए और अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हैं वैसी कोई समस्या है नहीं तो I hope आपको वीडियो पसंद आया तो ला बाई और मिलते हैं फिर एक नेक्स वीडियो में